जो राष्ट्रवाद है ये देश में और सबसे ज्यादा फिल्म इंडस्ट्री में ही लोगों को बांट रहा है। फिल्म इंडस्ट्री में दो धड़े एकदम साफ-साफ दिखाई देते हैं, जिसमें ये आरोप लगता है कि कुछ लोग राष्ट्रवाद से आगे बढ़ के मोदीवाद तक पहुंच गए हैं और कुछ लोग ऐसे हैं जिनको हर बात में अब खोट नजर आती है, हर बात में खोट नजर आती है।
झील में पत्थर ही पत्थर हैं, झील भूल चुकी है झील होना। झील में पत्थर ही पत्थर हैं, झील भूल चुकी है झील होना। अब अब कहां बची गौरैया की फुरफुर, हर कोई चाहता है झील होना। जब झपट्टा मारने की स्थिति में आ जाए सब कोई, तो एक अफरा तफरी का माहौल तो बन ही जाएगा। और ये समझना भी ज़रूरी है कि हमारा देश एक बदलाव के दौर से गुजर रहा है, और देश ही नहीं, हमारा विश्व भी बदलाव के दौर से गुजर रहा है। और ये बदलाव कोई ऐसा नहीं है कि कहीं पॉकेट्स में हो रहा है, बहुत सी चीज़ें एक साथ हो रही हैं और हमें इसको समझने की आवश्यकता है। टेक्नोलॉजी जिसे आज कहते हैं, सोशल मीडिया, कनेक्टिविटी, ये जो सब संचार माध्यम हैं, ये एक साथ आए हैं सब। लोगों का आक्रोश भी साथ-साथ उभरा है, परिवर्तन भी साथ-साथ हुए हैं। देखिए, ये मान लेना कि जो चीज़ें हम देखते हैं, जो प्रत्यक्ष आज देख रहे हैं, वो परोक्ष में नहीं थी, ये मान लेना, मैं ये मानता हूं कि ये जाहिर का युग है, जाहिर प्रकटीकरण का युग है ये। बहुत सी बातें जो शायद आपने कहीं आपके परोक्ष में थी, आज वो प्रत्यक्ष हैं। आज लोग लिख रहे हैं, लोग कह रहे हैं। प्रॉब्लम ये है कि जो मंच थे वो बहुत कम लोगों के हाथ में थे पहले। जब मंचों का डेमोक्रेटाइजेशन हुआ है, उससे कुछ लोगों को प्रॉब्लम है कि भैया सबको आवाज मिल गई भाई। जी बिल्कुल, सबको आवाज मिली है, और हमको ये समझ नहीं आ रहा है कि जब सब बोलते हैं तब कैसे उसको हैंडल किया जाता है, उसके साथ क्या करना है। पहले हमारी चुनिंदा आवाज़ें थी और उनके साथ डील करना हमें पता था कैसे डील करना है। आज कहीं से बहुत ही आश्चर्यजनक रूप से एक स्वर उभरता है और आपको उन स्वरों की आदत नहीं है। सो जो मंचों की दादागिरी है वो समाप्त हो गई है। इसलिए आपको देश में ऐसा लग रहा है कि सबकी आवाज़ आ गई है। और आपने कहा कि लोगों को राष्ट्रवाद से प्रॉब्लम है। देखिए, ऐसा तो नहीं है कि जो जिनके अब ये राष्ट्रवाद या जो भी आप इसे कहें, देश प्रेम जिस भी तरह से, कि क्या होता है कि हमने आज प्रेम को एक तरह से डंडे मारना शुरू कर दिया है। भाई देश प्रेम का क्या दोष है भाई? कोई दोष नहीं देश प्रेम का। देश प्रेम नहीं होता तो देश आज़ाद भी नहीं होता, फिर तो हम बैठे रहते। देश से कुछ लोगों को प्रेम था इसीलिए देश आज़ाद हुआ। I am a spiritual person. अगर आप मुझसे पूछे उस रूप से तो सारा विश्व, मैं तो मानवता में यकीन रखता हूँ। मैं बिलीव करता हूँ कि मानवता ही क्यों, पूरा यूनिवर्स एक होना चाहिए, सब एक होना चाहिए। लेकिन हमने एक व्यवस्था को जन्म दिया है और जिसे कहते हैं कि अलग-अलग लोगों को हैंडल करने के लिए, अलग-अलग ग्रुप्स को हैंडल करने के लिए हमने कंट्रीज को बनाया है, देशों को देश बनाए हैं कि ये देश का एक स्ट्रक्चर है और इसके इस, इस देश का जो भला है ये लोग सोचेंगे, एक सरकार होगी, एक व्यवस्था होगी और ये मिलकर इन लोगों का ध्यान रखेंगे, ऐसे कहीं और कोई अपने देश में अपने देश का ध्यान रखेगा। अब जब हमने इस व्यवस्था को मान लिया है तो अब इस देश, इस व्यवस्था के प्रति आस्था भी दिखाना जरूरी होगा और वो मज, उसको, उसको शक्तिशाली बनाना भी आवश्यक होगा।
लेकिन फिल्म इंडस्ट्री में या क्रिएटिव फील्ड्स में ये माना जाता है कि जो अलग हटकर बोले, शायद जो आपका इशारा था कि इससे पहले दबदबा था वामपंथियों का रहा हो या फिर इससे पहले की सरकारों की आइडियोलॉजी का दबदबा रहा हो, ये हमेशा माना गया कि क्रिएटिव वही है जो खिलाफ बोले मौजूदा सरकार के। ये हमेशा माना गया कि जो लोग साथ खड़े दिखाई देंगे या सामाजिक सरोकार से सरकार के साथ खड़े दिखाई देंगे उनको अलग नजरिए से देखा गया। ये चुनौती है जब आप पल्स पोलियो के लिए, स्वच्छता अभियान के लिए, और एक बदलाव हुआ जब सेंसर बोर्ड में आपको शामिल किया गया। ये एक परिवर्तन है जो Prasoon Joshi का आमना सामना जिससे होता है रोजाना।
जी बिल्कुल होता है। और मुझे लगता है कि सरकार के या व्यवस्था के खिलाफ आप क्यों होंगे? आप पहले देश के साथ हो जाइए, फिर आप बताइए आप किसके किसके खिलाफ हैं। आप किसी के खिलाफ मत होइए, आप देश के साथ रहिए। जब आप देश के साथ होंगे तो आपकी एंकरिंग जिसे कहते हैं वो करेक्ट हो जाएगी। आपको पता लग जाएगा कि मैं देश के उत्थान में, उसकी प्रगति में मैं, और आपको फिर लगेगा कि मैं जिस चीज़ को इनकार कर रहा हूं, ये किस चीज़ को इनकार कर रहा हूं मैं। अगर कोई परिवर्तन हो रहा है और वो देश के लिए सकारात्मक है, देश की प्रगति के लिए अच्छा है, तो शायद आपको उससे मूलतः अगर उससे प्रॉब्लम भी है तो आप उसके साथ होंगे, उससे जुड़ेंगे, क्योंकि आप देश हित से जुड़े हैं।
हम्म।
फिर आपके सामने ये विवाद नहीं रह जाएगा। कई लोगों ने मुझसे कहा कि आपने सेंसर बोर्ड तो बहुत सरदर्द का काम है, आपने क्यों लिया?
मुझे ये लगा कि हम लोग क्रिटिसाइज़ तो बहुत करते हैं कि भाई ये, ये चीज़ ठीक नहीं चल रही है, वो चीज़ ठीक नहीं चल रही है, और जब करने का वक्त आता, आता है तो सब सटक लेते हैं। तो मुझे लगा कि भाई ठीक है, ये एक चुनौती है और ये एक, अ, आसान कार्य नहीं है, मैं प्रयास कर सकता हूँ और मैं प्रयास करूँगा।
लेकिन मैं आपके, आपको टोक कर आपके दिमाग के अंदर ज़रा झांकना चाहते हैं, क्योंकि कई लोग ये मानते हैं कि अगर आज का दौर होता, कश्मीर पर इतनी चर्चा है, हैदर जैसी फिल्म शायद रिलीज ही नहीं हो पाती। क्या मौजूदा हालात के ज़रिए जब आप फिल्मों को देखते हैं या ऐसी फिल्में सामने आती हैं, उस Prasoon Joshi के प्री दिस एरा हाथ नहीं कांपते जब ऐसी फिल्मों को एडिट करवाना पड़ता है या कुछ कटवाना पड़ता है?
नहीं, आप अगर फिल्म मेकर से पूछें तो हम लोग, हम लोग में अभी जब से मैं काम कर रहा हूँ, मैं समझता हूँ कि मैं मूलतः ये मानता हूँ कि एक कलाकार जो है वो समाज को नुकसान पहुँचाने के लिए कलाकार नहीं बनता है, वो किसी को दुख पहुंचाने के लिए कलाकार सृजन नहीं करता है।
कुछ, क्योंकि आप हिस्सा रहे।
इससे पहले मुझे बिल्कुल अनुभव नहीं था कि कला को किसी और दृष्टि से भी देखें अपने अलावा, लेकिन मुझे सीबीएफसी में आने के बाद मैंने एक डिफरेंट वेंटेज पॉइंट से देखना शुरू किया, एक डिफरेंट दृष्टिकोण से चीज़ों को देखना शुरू किया। देखिए, आप एक नदी बहती है, अगर आप उस व्यक्ति से पूछें जो नदी के अंदर संघर्षरत है, उसकी लहरों से जूझ रहा है, तो उसके लिए नदी बड़ी आक्रामक चीज़ है, क्योंकि वो नदी में तैर रहा है, उसकी लहरों से जूझ रहा है। तो अगर आप उस व्यक्ति से पूछें जो नदी के तट पर खड़ा है और उसको बहता हुआ देख रहा है और लहरों को साक्षी भाव से देख रहा है, तो उसके लिए वो शांत है। एक ही, एक ही नदी है, एक के लिए एक आक्रामक है, दूसरे के लिए शांत है। ऐसे ही मैंने क्रिएटिव चीज़ों को देखना शुरू किया, लोगों के पॉइंट ऑफ व्यू से देखना शुरू किया। और कई बार देखिए, कलाकार इतना अपने एब्जॉर्ब्ड हो जाते हैं अपने काम में, कई बार उनको ये ध्यान नहीं रहता कि किसी और व्यक्ति इसको किस नज़र से देखेगा। तो मैंने विवादों की जगह विचार विमर्श से का सहारा लिया और मुझे लगता है कि मुझे फिल्म इंडस्ट्री के लोग मेरे साथ अनुभव रहा है उनका, वो एक तरह से एक सम्मान है एक दूसरे के लिए, तो उन्होंने बातों को सुना और इसीलिए आपको विवादों का कम स्थान दिखाई देता है वहाँ पर।
बिल्कुल, मैं इससे पहले के सरताजों का नाम नहीं लूंगी, पर अक्सर शाम को जब बैठते थे तो उन पे बहस भी एक एक घंटे करनी पड़ती थी।
जी।